भारत में आने वाली सभी नौकरियों की जानकारी और उनकी तैयारी आपको इस चैनल के माध्यम से कराई जाएगी। इसके लिए आप गवर्नमेंट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको जानकारी मिले सबसे पहले।
Hello friends, welcome to all. तो फ्रेंड्स, आज है 25 सितंबर। तो 25 सितंबर के जितने भी इंपॉर्टेंट current affair होंगे वो हम इस वीडियो में कवर करेंगे। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो वो आप हमारे telegram channel से ले सकते हैं। हमारे telegram channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर अपने टेलीग्राम एप्लीकेशन पर एट द रेट गवर्नमेंट नौकरी लिखकर सर्च करेंगे तब भी हमारा चैनल आ जाएगा और वहाँ से आप इसके पीडीएफ ले सकते हैं। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, कल जब हमने 24 सितंबर के current affairs पढ़े थे तब लास्ट में दो क्वेश्चन टेस्ट के लिए दिए गए थे। सबसे पहले हम वो डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे आज के current affairs. और आपका सबसे पहला टेस्ट था कि भारत सरकार ने कितने सार्वजनिक क्षेत्र बैंकों के अध्यक्ष नियुक्त किए हैं। तो भारत सरकार ने टोटल 10 पब्लिक सेक्टर बैंकों के अध्यक्ष नियुक्त किए हैं। इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन था ए। और दूसरा टेस्ट था आपका कि 2018 track Asia cup cycling tournament का आयोजन कौन सा देश कर रहा है। तो उस देश का नाम है भारत। इस बार 2018 ट्रैक एशियाई कप साइकिलिंग टूर्नामेंट का जो आयोजन है वो भारत में हो रहा है। और इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन था बी। इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर सभी स्टूडेंट ने सही दिए थे। और अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं 25 सितंबर के current affairs. और आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि आज भी लास्ट में दो क्वेश्चन टेस्ट के लिए दिए जाएंगे आपको, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। और आज का सबसे पहला current affair है, किसे नेपाल पर्यटन के लिए सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया है। तो देखिए, उनका नाम है जया प्रदा। ये जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रही है ये है जया प्रदा। ये एक बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं और इन्हें हाल ही में नेपाल पर्यटन के लिए सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया है, यानी कि ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है इन्हें। देखिए, इनकी नियुक्ति से ये होगा कि भारत में नेपाल का पर्यटन वो इंक्रीज होगा। और अब आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें जया प्रदा के बारे में पता होनी चाहिए। जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया, ये बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं और इसी के साथ साथ ये हमारी संसद की पूर्व सदस्य भी रह चुकी हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट आपको इस क्वेश्चन में भारत के और नेपाल के पर्यटन मंत्री का नाम पता होना चाहिए। तो भारत के पर्यटन मंत्री का नाम है के जे अल्फांजो और नेपाल के जो पर्यटन मंत्री हैं उनका नाम है रविंद्र प्रसाद अधिकारी। और क्योंकि यहाँ पर नेपाल का नाम आया है तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें नेपाल के बारे में जान लेते हैं। देखिए, यहाँ पर है नेपाल। नेपाल की कैपिटल है काठमांडू और नेपाल की करेंसी है नेपाली रूपी। और नेपाल की जो प्रेजेंट में प्रेसिडेंट है उनका नाम है विद्या देवी भंडारी और नेपाल के जो प्रेजेंट में प्राइम मिनिस्टर है उनका नाम है खड्गा प्रसाद ओली। तो इतनी कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी नेपाल के बारे में। अगला current affair है आज का, साइन लैंग्वेज का पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? तो साइन लैंग्वेज का जो पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस है वो 23 सितंबर को मनाया गया है। और देखिए, साइन लैंग्वेज को 23 सितंबर को ही क्यों मनाया जाता है ये भी बात आपको पता होना चाहिए, क्योंकि 23 सितंबर 1951 में वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ डेफ की स्थापना हुई थी। और 23 सितंबर को साइन लैंग्वेज दिवस मनाए जाने की जो घोषणा है वो यूएन ने की थी। और जब इस साल 2018 में ये दिवस मनाया जा रहा है तो आपको इसका थीम भी पता होना चाहिए। तो इसका थीम है with sign language everyone is included, या फिर कहें कि साइन लैंग्वेज के साथ हर कोई शामिल है। ये इसका थीम है 2018 का। और अब यहाँ पर नाम आया है वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ डेफ का, यानी कि डब्ल्यू एफ डी का। तो इसके बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें जान लीजिए। देखिए, इसका जो हेडक्वार्टर है वो फिनलैंड में है और इसके जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है कोलिन एलन। और अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें यूएन के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, संयुक्त राष्ट्र की जो स्थापना है वो 1945 में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है, यूएस के अंदर। और संयुक्त राष्ट्र के जो जनरल सेक्रेटरी हैं उनका नाम है एंटोनियो गुटरेस। और जो संयुक्त राष्ट्र के डिप्टी जनरल सेक्रेटरी हैं उनका नाम है अमीना जे मोहम्मद। और एंटोनियो गुटरेस के बारे में एक current affair आपको पढ़ाया गया था कि 1 अक्टूबर को एंटोनियो गुटरेस भारत में एक महासभा में पार्टिसिपेट करने के लिए भारत आएंगे। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको इस current affair के बारे में याद रखनी होंगी। अगला current affair है, मशहूर फिल्म मेकर कल्पना लाजमी का हाल ही में निधन हो गया है। तो आपको उनकी उम्र बतानी है कि कितनी उम्र में उनका निधन हुआ है। तो उनकी उम्र थी 64 ईयर्स की, ये चौंसठ साल की थी और इनका जो निधन है वो 23 सितंबर को हुआ है। 23 सितंबर को मुंबई में, महाराष्ट्र की जो कैपिटल है मुंबई, वहाँ पर। और ये फिल्म मेकर के साथ साथ बहुत ही फेमस निर्देशक और निर्माता भी थी, प्रोड्यूसर और डायरेक्टर भी थी ये। और इनकी जो लास्ट फिल्म थी वो 2006 में रिलीज़ हुई थी, जिसका नाम था चिंगारी। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको कल्पना लाजमी के बारे में याद रखनी है। तो क्योंकि इनका जो निधन है वो महाराष्ट्र में हुआ, तो महाराष्ट्र के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें जान लेते हैं। इसकी कैपिटल आपको मालूम ही पड़ गई मुंबई। और महाराष्ट्र के जो गवर्नर हैं प्रेजेंट में उनका नाम है सी विद्यासागर राव। और महाराष्ट्र के जो प्रेजेंट में चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है देवेंद्र फडणवीस। और महाराष्ट्र के अंदर जो लोकसभा की सीटें हैं वो 48 हैं और राज्यसभा की सीटें 19 हैं। और महाराष्ट्र राज्य का जो गठन है वो फर्स्ट मई 1960 में हुआ था। नेक्स्ट current affair है आज का, द्रोणाचार्य पुरस्कार में नामित ना होने के कारण किस कोच ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो देखिए, उनका नाम है जीवन जोत सिंह। आपने current affair पढ़ा होगा और आपको बताया गया था कि जो राष्ट्रीय खेल पुरस्कार हैं जिसमें राजीव गांधी खेल रत्न और द्रोणाचार्य पुरस्कार ये सब शामिल होते हैं, उनकी लिस्ट आई थी। तो ये जो कोच थे जीवन जोत सिंह, जो कि तीर अंदाजी के कोच, उनका नाम द्रोणाचार्य पुरस्कार की लिस्ट में नहीं था, इसीलिए इन्होंने इस्तीफा दे दिया है अपने पद से। और अब देखिए, क्या आपको पता होना चाहिए जीवन जोत सिंह के बारे में कि जीवन जोत सिंह पंजाब यूनिवर्सिटी ऑफ पटियाला के भी कोच हैं। और अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको इस current affair में द्रोणाचार्य पुरस्कार के बारे में मालूम होनी चाहिए। तो जैसा कि आपको इस current affair को पढ़ के पता ही लग गया होगा कि ये जीवन जोत सिंह जो कि कोच थे और इन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार नहीं मिला, तो इसलिए इन्होंने अपना पद से इस्तीफा दे दिया। तो ये जो द्रोणाचार्य पुरस्कार है ये कोचों को दिए जाने वाले पुरस्कार है। और द्रोणाचार्य पुरस्कार की जो चयनित समिति है उसके अध्यक्ष का नाम आपको पता होना चाहिए, तो उनका नाम है जस्टिस मुकुल मुदगुल। और द्रोणाचार्य पुरस्कार में विजेता को पुरस्कार के साथ साथ पाँच लाख रुपए का कैश प्राइज भी दिया जाता है। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें थी इस Current Affair के बारे में। अगला Current Affair है आज का, किसने हाल ही में मालदीव के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है? तो उनका नाम है इब्राहिम सोलिह, जिन्होंने हाल ही में मालदीव में जो राष्ट्रपति चुनाव हुए हैं उसे जीता है। और इब्राहिम सोलिह के ऑपोजिट में जो खड़े थे उनका नाम था अब्दुल्ला यामीन, जो कि प्रेजेंट में मालदीव के राष्ट्रपति हैं। इब्राहिम सोलिह ने अब्दुल्ला यामीन को हराया है इस राष्ट्रपति चुनाव में। और इब्राहिम सोलिह को 58.3% वोट मिले हैं। और इब्राहिम सोलिह मालदीव के राष्ट्रपति का जो पद है वो सतारह नवंबर से संभालेंगे, सतारह नवंबर 2018 से। और अभी जो प्रेजेंट में है उनका नाम अब्दुल्ला यामीन है, ये बात तो आपको पता ही है। और अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें मालदीव के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए भारत के नीचे जो ये डॉटेड एरिया होता है ये होता है मालदीव, ये आपको जूम करके भी दिखाया गया है। और मालदीव की कैपिटल है माले और मालदीव की करेंसी है मालदीवियन रुपया। और मालदीव के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है अब्दुल्ला यामीन, ये बात आपको बता ही दी गई है। नेक्स्ट Current Affair है आज का, एसीआई की रिपोर्ट के मुताबिक 2017 में विश्व का सोलहवां सबसे व्यस्त एयरपोर्ट कौन सा बन गया है? तो हाल ही में एसीआई ने विश्व में जितने भी एयरपोर्ट्स हैं उनकी एक रिपोर्ट जारी की है, जिसमें उन्होंने इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे में विश्व का सोलहवां सबसे व्यस्त एयरपोर्ट घोषित किया है। और आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है ये कहाँ पर है, तो ये दिल्ली में है। और इस रिपोर्ट के मुताबिक जो विश्व में पहले नंबर पर सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट है उसका नाम है हटर्सफील्ड जंक्शन हवाई अड्डा, जो कि अटलांटा में है। और जो दूसरा सबसे बिजिएस्ट हवाई अड्डा है वो है बीजिंग हवाई अड्डा, जो कि बीजिंग में है, जैसा कि नाम से पता लग रहा है। और जो तीसरा सबसे बिजी हवाई अड्डा है वो है दुबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि दुबई में है। और इस लिस्ट में चौथे नंबर पे है टोक्यो का हवाई अड्डा और पांचवें नंबर पे है लॉन्स एजलिंग हवाई अड्डा। और अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको एसीआई के बारे में पता होनी चाहिए, इसकी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए आपको। तो इसकी फुल फॉर्म होती है एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल। और एसीआई की जो स्थापना है वो 1970 में हुई थी। देखिए एसीआई के अंडर टोटल 176 कंट्रीज के 1953 एयरपोर्ट्स आते हैं। और एसीआई हर साल विश्व में जितने भी हवाई अड्डे हैं उनका एक रिपोर्ट जारी करता है। ये जो रिपोर्ट होती है वो उनकी किस तरह की वो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं अपने कस्टमर्स को, उसके बेसिस पे होती है। अगला Current Affair है आज का, किसने पुरुष एकल चाइना ओपन का खिताब जीता है? तो देखिए उनका नाम है एंथनी सिनिसुका गिंटिंग, जिन्होंने ये पुरुष एकल चाइना ओपन का खिताब जीता है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये जो चैंपियनशिप है ये कहाँ पर हुई थी, तो ये चैंपियनशिप चीन के हांगझो में हुई थी। और अब क्योंकि ये जो चैंपियनशिप है वो एंथनी सिनिसुका गिंटिंग ने जीती थी, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि इन्होंने किसे हराया है, तो इन्होंने केंटो मोमोटा को हराया है।
इस चैंपियनशिप में इन्होंने कैंटो मोमोटा को हराया है। और अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें एंथनी सिनिसुका गिंटिंग के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, जो पिछले महीने जकार्ता में एशियाई खेलों का आयोजन हुआ था, उसमें एंथनी सिनिसुका गिंटिंग ने कैंटो मोमोटा को हराया था उसमें भी। और अब क्योंकि ये जो चैंपियनशिप है वो चाइना में आयोजित की गई, चाइना के हांगझू में, तो चाइना के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें जान लेते हैं। देखिए, यहाँ पर है चाइना और चाइना की कैपिटल है बीजिंग, चाइना की करेंसी है रेनमिनबी और चाइना के जो प्रेजेंट में प्रेसिडेंट है उनका नाम है Xi Jinping. Next current affair है आज का, पाक्योंग हवाई अड्डे का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो पाक्योंग हवाई अड्डे का जो उद्घाटन है वो सिक्किम में किया गया है। और इस हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है हमारे भारत के जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने। 24 सितंबर को उद्घाटन हुआ है इस हवाई अड्डे का। देखिए, ये पाक्योंग हवाई अड्डे का जो निर्माण है वो 2009 से ही शुरू हुआ था, पर 2018 में ये जाके कंप्लीट हुआ है। और इसका जो निर्माण है वो ए ए आई ने करवाया था। ए ए आई की फुल फॉर्म होती है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है और इसकी स्थापना 1995 में हुई थी। और इसके जो चेयरपर्सन है उनका नाम है डॉक्टर गुरुप्रसाद महापत्रा। और अच्छा, आपको इसके साथ एक बात और पता होनी चाहिए कि जो सिक्किम का हवाई अड्डा है पाक्योंग हवाई अड्डा, ये देश का सौवां हवाई अड्डा है। और अब आपको सिक्किम के बारे में पता होना चाहिए, तो चलिए देख लेते हैं। तो देखिए, ये जो मार्क्ड एरिया है यहाँ पर है सिक्किम। सिक्किम की कैपिटल है गंगटोक और ये जो हवाई अड्डा है वो सिक्किम के अंदर गंगटोक से लगभग 33 किलोमीटर की दूरी पर है। और सिक्किम के जो प्रेजेंट में गवर्नर है उनका नाम है गंगा प्रसाद। और सिक्किम के जो प्रेजेंट में चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है पवन कुमार चामलिंग। और सिक्किम के अंदर राज्यसभा की सीट है एक और लोकसभा की सीट भी है एक और विधानसभा की सीट है 32 सिक्किम के अंदर। इतनी इंपॉर्टेंट बातें थी इस क्वेश्चन के बारे में। अगला current affair है आज का, अमृत के तहत कितने राज्यों को पुरस्कार दिए गए हैं? तो अमृत के तहत कुल 3 राज्यों को पुरस्कार दिए गए हैं और इन 3 राज्यों के नाम पता होने चाहिए। तो इन 3 राज्यों के नाम है आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और मध्य प्रदेश। और देखिए, अमृत के तहत इन 3 राज्यों को पुरस्कार इसलिए दिए गए हैं क्योंकि इन्होंने जो अटल मिशन शुरू हुआ था उसमें बहुत ही अच्छा प्रदर्शन दिया है अपना, इसलिए ये पुरस्कार इन 3 राज्यों को दिए गए हैं। और अमृत के तहत लगभग 116 शहरों की रैंकिंग की गई थी और इस सूची में जो आंध्र प्रदेश है वो पहले नंबर पर है और दूसरे नंबर पर है उड़ीसा और तीसरे नंबर पर है मध्य प्रदेश। और अब आपको पता होना चाहिए कि अमृत क्या होता है, तो इसकी फुल फॉर्म सबसे पहले आप लोग नोट कर लीजिए। इसकी फुल फॉर्म होती है Atal mission for the rejuvenation and the urban transformation. और देखिए, इस अमृत को 2015 में लॉन्च किया गया था और इसे भी लॉन्च किया था हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। और अमृत के जो प्रमुख हैं उनका नाम है हरदीप सिंह पुरी।
तो सबसे पहले देखिए जो फर्स्ट रैंकिंग है वो आंध्र प्रदेश को मिली है। तो आंध्र प्रदेश की आपको कैपिटल पता होनी चाहिए। तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल है अमरावती और आंध्र प्रदेश की जो प्रेजेंट में चीफ मिनिस्टर है उन, उनका नाम है एन चंद्रबाबू नायडू। और आंध्र प्रदेश के जो प्रेजेंट में गवर्नर है उनका नाम है ई एस एल नरसिम्हा। और उड़ीसा की आपको कैपिटल पता होनी चाहिए तो उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर। और उसके बाद मध्य प्रदेश की कैपिटल पता होनी चाहिए तो मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। नेक्स्ट current Affair है किसने जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक जीता है? तो उनका नाम है दीपक पूनिया। और इस चैंपियनशिप में जो पहले ही नंबर पे है जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है वो है तुर्की। तुर्की के जो खिलाड़ी थे उनका नाम पता होना चाहिए तो उनका नाम है अरीफ ओजन। और भारत ने इस चैंपियनशिप में तीन रजत पदक जीते हैं और तीन कांस्य पदक जीते हैं। टोटल छः पदक जीते हैं भारत ने इस चैंपियनशिप में। और अब आपको पता होना चाहिए कि जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप का जो आयोजन है वो कहाँ पर हुआ है, तो इसका आयोजन स्लोवाकिया में हुआ है। तो अब पता होना चाहिए कि स्लोवाकिया कहाँ पर है, तो स्लोवाकिया पोलैंड के नीचे है यहाँ पर। और स्लोवाकिया की कैपिटल है ब्रतिस्लावा। और स्लोवाकिया की करेंसी है यूरो। और स्लोवाकिया की प्रेसिडेंट है अंद्रेज किस्का। और स्लोवाकिया के जो प्राइम मिनिस्टर है उनका नाम है पीटर पेलेग्रिनी। अगला Current Affair है आज का, किस पूर्व बीसीसीआई अध्यक्ष का निधन हो गया है? तो उनका नाम था विश्वनाथ दत्त, जो कि बीसीसीआई के पहले अध्यक्ष रह चुके थे। और इनका हाल ही में 24 अक्टूबर को निधन हो गया। और जो विश्वनाथन दत्त थे इन्होंने 1989 में आईसीसी के अध्यक्ष का पद संभाला था। और अब बीसीसीआई के बारे में जान लेते हैं। इसकी फुल फॉर्म आप लोग नोट कर लीजिए। इसकी फुल फॉर्म होती है board of control for cricket in India. और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है और इसकी स्थापना 1928 में हुई थी। और बीसीसीआई के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है सी के खन्ना। और बीसीसीआई के जो चीफ एग्जीक्यूटिव है उनका नाम है राहुल जोहरी। और बीसीसीआई के जो मैन कोच है उनका नाम है रवि शास्त्री। और जो वुमेन कोच हैं उनका नाम है रमेश पोवार। और बीसीसीआई के जो सेक्रेटरी हैं उनका नाम है अमिताभ चौधरी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी बीसीसीआई के बारे में। अगला क्वेश्चन है, किसने भारत में 5G शुरू करने के लिए एनटीटी और सॉफ्ट बैंक के साथ समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए हैं? तो उस टेलीकॉम कंपनी का नाम है बीएसएनएल। बीएसएनएल ने एनटीटी और सॉफ्ट बैंक के साथ एक समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए हैं और ये समझौता भारत में 5G शुरू करने के लिए किए गए हैं। और इससे पहले भी बीएसएनएल ने 5G शुरू करने के लिए नोकिया और सिस्को के साथ भी एक समझौता किया था। और अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें बीएसएनएल के बारे में जानेंगे और उसके बाद एनटीटी और सॉफ्ट बैंक के बारे में जानेंगे। सबसे पहले देखिए बीएसएनएल, इसकी फुल फॉर्म होती है भारत संचार निगम लिमिटेड और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है।
और इसकी जो स्थापना है वो 2000 में हुई थी। और बीएसएनएल के जो सीईओ हैं उनका नाम है अनुपम श्रीवास्तव। और अब एनटीटी के बारे में, तो एनटीटी कम्युनिकेशन का जो हेडक्वार्टर है वो जापान में है, जापान के अंदर टोक्यो में। और एनटीटी कम्युनिकेशन की जो स्थापना है वो 1999 में हुई थी। और एनटीटी कम्युनिकेशन के जो सीईओ हैं उनका नाम है तेत्सुया शोजी। और अब सॉफ्ट बैंक के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें, तो सॉफ्ट बैंक ये जापान की एक मल्टीनेशनल कंपनी है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो ऑब्वियस है कि जापान में ही होगा, टोक्यो के अंदर। और इसकी जो स्थापना है वो 1981 में हुई थी। और इसके जो सीईओ हैं उनका नाम है मासायोशी सोन। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें थी इस current affair के बारे में। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे 25 सितंबर की current affairs. और जैसे कि स्टार्टिंग में कहा गया था कि दो टेस्ट होंगे आपकी, तो सबसे पहला टेस्ट है कि अनिल कुमार चौधरी को कहाँ का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। इन चारों ऑप्शन में से आपको उस कंपनी का नाम बताना है जिस कंपनी के अनिल कुमार चौधरी नए चेयरमैन बने हैं। दूसरा टेस्ट है आपका, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना कहाँ शुरू की गई है। इन चार ऑप्शन में से आपको अपना आंसर चूज करना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जन आरोग्य योजना कहाँ पर शुरू की है। इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने होंगे। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं उनके साथ इसे जरूर शेयर कीजिएगा अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगता है तो। और हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में 26 सितंबर के current affairs के साथ। और उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको आने वाली सभी जॉब्स के अपडेट्स भी मिलते रहेंगे और साथ ही में आपको आपके एग्जाम्स की तैयारी भी करवाई जा रही है और डेली के डेली सुबह चार बजे आपको current affair भी प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो जुड़े रहिए हमारे साथ। Thank you.